करता हूँ किसा बढ़गा होगा? दोस्तों आज मैं आपको जिस देश के बारे में बताने वाला हूँ उस देश में इतनी रहसिमाई चीजे हैं जिसका कोई अंदाजा ही नहीं लगाया जा सकता जियां यहां यहां पर दुनिया के साथ अजूबों में से एक अजूबा भी मौजूद है फ्रेंज आज मैं आपको जिस देश के बारे में रोचक फैक्ट्स बताने बाला हूँ दरसल उस देश में आप डक्षन से उत्तर की और कम्प्लीटली पैदल चलते हुए जा सकते हैं जियां ऐसी चीज आपको कहीं और देखने को नहीं मिलेगी इस देश में हॉलिवड के फिल्मों की भी खूब शूटिंग होते हैं क्योंकि ये है एक हिस्टोरिकल कंट्री यहां के लोगों के बारे में कहा जाता है कि ये खाने पीने में एक स्पोर्ट होते हैं कहने का मतलब ये है कि ये तरह-तरह का खाना और खूब सारा खाना बहुत पसंद करते हैं ये यहां की प्रथा है दोस्तों आज मैं आपको दुनिया के सबसे रहसिमाई देशों में से एक यानि कि जॉर्डन के बारे में रोचक जानकारियां देने वाला हूँ दोस्तों आप इस वीडियो को आंत तक जरूर देखेगा और साथ ही दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पे नए हो और अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ये काम भी करे लिजे दोस्तों सबसे पहले आपको बता दूं कि जॉर्डन तो इस देश का शॉर्ट नेम ये कंट्री 88,780 स्क्वार किलोमेटर में फैली हुई है ना कि 92 प्रतिशत आबादी अर्बन है यानि कि शेहरों में रहती है वहीं 8 प्रतिशत रूरल दोस्तों जॉर्डन अभी भी बहुत ही यंग कंट्री है और दोस्तों इस देश के लोगों की आस्तन उम्र इस समय है मा काबा खाड़ी के दक्षिन में सीरिया ये मरुस्तिल के दक्षिनी भाग में स्थितिक अरब देश है जिसके उत्तर में सीरिया, उत्तर पुर्व में एराग, पश्चिम में इस्रेल और पुर्व और दक्षिन में सौधी अरब जैसे देश हैं वैसे तो ये देश कुल 89,341 स्वर किलोमेटर में फैला हुआ है लेकिन इसका ज्यादतर हिस्सा रेकिस्टान से घिरा हुआ है दोस्तों आपको बता दें कि जॉर्डन का इतिहास बहुत लंबा है जियां यहां पर आपको कई सारे हिस्टोरिकल चीज़ें देखने को मिल जाती हैं कहते हैं कि यहां कि संस् बता दूं कि जो लोग यह स्टेश की यात्रा करके आ चुके हैं और यहां पर ठंड के मौसा में कुछ समय बिथा कर आए हैं उनसे पूछे इस देश के बारे में कई लोग का मानना है कि एक खुबसूर्ती के मामले में मिडल इस्ट का स्विजर लैंड है दोस्तों इस से जिस जिस तरह की कंट्री से घिरा हुआ है और जो यहां का पास्ट रेकॉर्ड रहा है उसे देखकर कई लोग तरते हैं इस देश की आत्रा करने से लेकिन आपको बता दूं कि जॉर्डन पूरी तरह से एक सरक्षत कंट्री है यहां आपको कई आने देशों के मखाबले थोड़ा ज्यादा सतरक रहने की जरत है क्योंकि दोस्तों यहां पर सबसे ज्यादा दुरगटनाय तब होती हैं जब आप टाक्सी सर्विस लेते हैं यहां कि यहां इसको लेकर प्रशासन काम पे लगी है दोस्तों जॉर्डन एक इसलामिक देश है यहां पर 93 प्रतिशत के लोग रहते हैं यहां पर आपको हर जगा मदर से देख जाते हैं यहां कि लोग बाके इसलामिक कंट्रीज की तरह ही अपने धर्म को लेकर बहुत इमोशनल होते हैं यहां कि ज्यादातर सन्य मुसल्मानों को अपने धर्म के बारे में अच्छी खासी जानकारी होती है और जो यहां का केंग चाहे वो ही यहां का नियम बन जाता है किंग अब्दुल्ला दुटिये ने 7 फरवरी 1999 को यहां शासन अपने हाथों में लिया था दोस्तों जॉर्डन में दुनिया के साथ नए अजूबों में से एक पिट्रा मौजूद है जो युनेस्को के विश्वधरोहल स्थल की सूची में शामिल है दरसल पिट्रा एक प्रसिद पुरा तत्विक स्थल है जो करीब 300 इसा पुर्म में नबाटन सामराजी की राजधानी हुआ करता था दोस्तों जॉर्डन देश की राजधानी है अमान जो दुनिया के सबसे पुराने शहरों में से एक है का जाता है कि यहाँ पर 13th सेंचरी बीसी से ही लोग रहते आये हैं आज भी इस शहर में आपको एक से बढ़कर एक पुराने जमाने की चीज़े देखने को मिल जाती हैं आज भी हर दिन यहाँ पर आकलोजिकल डिपार्टमेंट के लोग आपको काम करते हुए दिख जाएंगे विचार जरूर होता है कि क्यों नहीं इस देश को पैदल चलते हुए एक्स्प्लोर किया जाए जिए आपने सही सुना देश को पैदल चलते हुए एक्स्प्लोर करना आपको बता दें कि जॉर्डन ट्रेल एक ऐसा रोट है जिसके मदद से आप इस देश को वॉक करते हुए नजदीक से जान सकते हैं जियां आप जॉर्डन ट्रेल के मदद से नॉर्थ से साउथ 421 माईल की जर्णी पैदल टै कर सकते हैं कई लोग ऐसे होते हैं जो कि इस यात्रा पे निकलते हैं कहा जाता है कि यात्रा 40 दिनों की होती है और यहां के कई सारे लोकल और बहर से आए टूरिस्ट भी पैदल ही इस देश को समझने के लिए निकल भड़ते हैं दोस्तों आपको जानकर हैरानी होगी कि हॉलिवड के लिए जॉर्डन पसंदीदा जगहों में से एक है जियां यहां यहां पर कई सारी हॉलिवड फिल्मों की शूटिंग हुई है कहते हैं कि यहां के लोकेशन का बैकड्रॉप बनाकर हॉलिवड फिल्मों में दिखाया जाता है क्या बात है वैसे यहां के लोकेशन हैं भी फिल्मों के लायक है फ्रेंज जॉर्डन देश की राज़ानी अमान की बात सबसे अलग है आपको बता दूँ कि यहाँ पर कुल देश का 40 प्रतिशत हिस्सा रहता है जियाँ यानि कि 40 लाख लोग से ज्यादा लोग इस शहर में रहते हैं यहाँ का नजारा देखकर आपको लगेगा कि क्या शांदार तरीके से इतने सारे लोग इस खुबसूरत से शहर में पसे हुए हैं यहाँ पर कहीं भी आपको Unplanned Housing Societies नजर नहीं आएंगे चुकि यह अतिहासिक शहर है इसलिए यहाँ पर सबकुछ well planned है दोस्तों आपको यह भी बता दूँ कि जॉर्डन के लोगों के बारे में कहा जाता है कि यहाँ की जनता खाने पीने के मामले में किसी भी देश से आगे है यहाँ यह बात भी सच है यहाँ पर आपको एक से बढ़कर एक टेस्टी चीज़ें खाने को मिल जाते हैं यहाँ पर mainly non-wich खाते हैं लेकिन सबसे अच्छी बात यह है कि यहाँ के लोगों का digestive system बहुत अच्छा माना जाता है क्योंकि सबसे ज्यादा खाने वाले देशों में जॉर्डन शामिल है जो ग्रीन टी नहीं पीते हैं वो गरम पानी का सेवन करते हैं यह सब यहाँ के डेली रूटीन में शामिल है यहाँ के लोगों की यह आदत है और शायद इसलिए यहाँ के लोग इतना खाना खाने के बाद भी फिट रहते हैं दोस्तों आपको बता दूँ कि जबल उम अधदमी जॉर्डन का सबसे उचा पाहाड है जिसकी उचाई 1854 मीटर है वह इस देश की सबसे लंबी नदी जॉर्डन नदी है जो 251 किलोमेटर लंबी है जबकि यहाँ की सबसे बड़ी जील सी ओफ गलीली है 166 वर किलोमेटर में फैले हुई है कहते हैं कि इसके टॉप पे पहुँचकर आप आसपास का जब नजारा देखते हैं तो यह किसी जन्नत से कम नहीं लगता यहाँ पर भी लोकल लोग बड़ी संख्या में आते हैं और पहाड की चड़ाई करते हैं दूस्तों ये बैद तो आपको पता ही है कि जौर्डन अर्भी देश है लेकिन यहां की एक खासियत भी है जियां दूसरे अर्भी देशों की तरह यहां पर केबल टीवी देखने पर रोक नहीं है यहां के लोग अलग अलग तरह के चैनल देख सकते हैं यहां पर आपको दो ही भाशाओं में चैनल मिलते हैं और वो भ प्रकिस्तान में कुछ रहस्यमाई और विशाल आकरतियां बनी हुई हैं जो सीरिया से लेकर जॉर्डिन और सौधी अरब तक फैले हुई हैं। इन रहस्यमाई आकरतियों को अजराक O.S.S. वील कहा जाता है। माना जाता है कि इन आकरतियों को करीब 85-100 साल पहले बनाया गया होगा। हलंकि इसके बारे में कोई पुखता प्रमान मौजूद नहीं है। इनने क्यों बनाया गया था ये भी किसी को नहीं पता। इस टॉपिक पर कई सालों से रसोच किया जा रहा है। और आज भी इसके पीछे के रहसी के बारे में जानकारी हासिल करने की कोशश की जा रही है। लेकिन कुछ भी हाथ नहीं लगा है। हलंकि कई सारे लोकल लोगों का कहना है कि ये साइन किसी और प्लैनेट के लोगों को दुनिया में अट्राक्ट करने के लिए बनाया गया था। इस बात में कितनी सच्चाई है ये किसी को नहीं पता। इस साइन को लेकर हर किसी की अपनी अलग ही थियरी है। दोस्तों आपको बतातों कि जॉर्डन के लोगों के बारे में कहा जाता है कि ये emotional fools नहीं होते हैं जिहां यहां पर आपको कोई भी बहुत प्यार से भात करतावा नहीं दिखेगा केते हैं यहां के लोगों का ये basic nature ही होता है कि वो किसी की life में बहुत ज्यादा नहीं जागते हैं और नहीं वो allow करते हैं कि वो अपनी राय उनके बारे में थे अलंकि कई लोग जो बाहरी देशों से यहां आते हैं उनको इस बात को लेकर नाराज़गी रहती है शुरू में क्योंकि आपको लगता है शायद ये लोग arrogant हैं लेकिन बाद में पता चलता है कि ये यहां के लोग का nature ही है जो कि अपनी जगा ठीक है अच्छी बात है न तो किसी को परिशान करना है और नहीं परिशान होना है अच्छी सोचे दोस्तों आपको बतानू कि इस देश में एक लाख आखेलोजिकल एंड टूरिस साइट्स मौजूद हैं जिहां यहां पर एक से बढ़कर एक खुबसूरत जगहें हैं गोमने के लिए हलंकि यह बात अलग है कि आज भी इस देश की आत्रा पर आने से बहुत सारे लोग डरते हैं कई लोगों को लगता है कि कहीं यहां का महौल अचानक के खराब न हो जाए और वो जॉर्डन में फस्ट न जाएं हलंकि जो लोग आलरेड़ी इस देश की आत्रा कर चुके हैं उनसे कभी बूचिये उनके हिसाब से ये एशिया के सबसे खुबसूरत देशों में से एक है जहां के बारे में बहुत सारे लोगों ने अब तक एक्स्प्लोर नहीं किया विल फ्रेंज आपको बता दूँ कि यहां का सबसे ज्यादा पसंदीदा खाना है मनसाफ जियां यहां के लोगों के बीच में ये डिश सबसे ज्यादा पॉपिलर है इसे बनाने का तरीका भी कुछ अलग है इसलिए यहां के लोग लैंब मीट का इस्तिमाल करते हैं साथे इसमें राइस डालते हैं और उसके बाद दही भी डालते हैं और इन सब को मिला कर मनसाफ तयार किया जाता है दोस्तों जॉर्डन की करेंसी जॉर्डेनियन दिनार है आपको बता दें इसके वैल्यू काफी ज्यादा है एक जॉर्डेनियन दिनार लगभग 103 भरती रोपियों के बराबर होता है दोस्तों अंत में आपको बता दूँ कि यहां की कापिटल सिटी यानि की अमान की शाम बहुत नशीली होती है जियां यहां पर शाम होते ही ज्यादा तर लोग आपको बार में नज़र आएंगे और यहां के लोगों के बीच में पीने का शॉक बहुत ज्यादा है तो दोस्तों ये था जॉर्डन कैसा लगा हमें कॉमेंट करके जरूर बताएं क्या आप कभी इस देश गए हैं और अगर गए हैं तो आपका experience कैसा रहा